आपको फंडामेंटल पार्टिकल्स या साधारण अपन ने मौलिक कण तक की बात की थी, है ना बेटा, ये बताया था ना। और प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, इन सब की अपन ने जानकारी दी थी। आप आज क्या करेंगे, एक काम तो ये करेंगे कि जो अपना टेलीग्राम ग्रुप है NM Classes जयपुर के नाम से, उसको आज आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। डेली की डेली जो मैं पढ़ाऊंगा उसका डीपीपी डालूंगा, जैसे जो हमने आज और कल पढ़ा उससे रिलेटेड जो भी डीपीपी होंगे वो आपको उसके ऊपर मिल जाएंगे, ठीक है, NM Classes टेलीग्राम पे। दूसरा काम क्या करना, उनका जो सॉल्यूशन होगा वो आपको जो अपना यूट्यूब चैनल है उस पर आपको उसका सॉल्यूशन मिलेगा रोज की रोज, एक दो दिन में। जैसे मान लो हमने आज और कल में जो पढ़ा उससे रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलते हैं वो आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगे। पहले आप कोशिश करना कि आप उसमें कितने कर पा रहे हैं, और मान लो कोई क्वेश्चन ऐसा लगा कि मैं नहीं कर पाया तो फिर शाम को उसका सॉल्यूशन मैं यूट्यूब पे डालूंगा, तो फिर आप उसको देखते रहना, उससे आपको अपने आप आने लगेगा। देखिए फाइनली कल अपन बात करें तो कल हमने जनरल बात की थी कि साहब प्रोटॉन क्या चीज़ है, न्यूट्रॉन क्या चीज़ है और इलेक्ट्रॉन क्या चीज़ है, ये सारी की सारी बातें हुई। अब आखिरकार प्रश्न ये उठा कि इलेक्ट्रॉन की खोज हुई कैसे? तो इलेक्ट्रॉन की खोज बाद में हुई थी। सबसे पहले क्या हुआ, कैथोड किरणों की खोज हुई। और लास्ट ईयर 2018 में आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में ये क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से कौन सी कैथोड किरणों की विशेषता है। तो आज का जो टॉपिक अपन बात करेंगे, अगली हेडिंग डालें कैथोड किरण, अगली हेडिंग कैथोड किरण। अगली जो अपन हेडिंग डाल रहे हैं वो डाल रहे हैं कैथोड किरण। कैथोड किरण। अब देखिए आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड ने कैथोड किरणों पर क्या क्वेश्चन पूछा कि इनमें से कैथोड किरण की कौन सी विशेषता नहीं है। उसने तीन चार विशेषता लिख दी। नंबर एक, ये सरल सीधी रेखा में गति करती हैं। नंबर दो, ये यांत्रिक प्रभाव दर्शाती हैं। नंबर तीन, ये वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में सरल सीधी रेखा में गति करती हैं। चौथा पॉइंट पूछा कि कैथोड किरणों के लिए जो क्यू बाई एम होता है वो विसर्जन नलिका में गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है। इस तरह का क्वेश्चन आया जो अपन कल डिस्कस करेंगे, जो आरपीएससी ने अपन से पूछा। अब देखिए कैथोड किरणों के बारे में अगर हम बात करें तो एक साइंटिस्ट है जिसका नाम है sir William Crookes. Sir William Crookes वो क्या करता है, एक फाइनली एक्सपेरिमेंट करता है। सर विलियम क्रुक्स क्या करता है, एक एक्सपेरिमेंट करता है। वो क्या करता है, एक विसर्जन नलिका लेता है।
ध्यान रखें, अपन को डायग्राम्स वगैरह बहुत हल्के फुल्के बनाने होते हैं, ये नहीं कि इनको सजाने में लग जाओ। विसर्जन नलिका लेता है। विसर्जन नलिका का मतलब आप एज ए ऐसे सोच सकते हैं, जैसे अपनी ये ट्यूबलाइट है, ये विसर्जन नलिका है, ट्यूब है। इस तरह की एक विसर्जन नलिका लेता है और उसके अंदर क्या करता है, वो गैस भर देता है। यहां पर क्या भर देता है, गैस। इसके अंदर गैस भर देता है। साथ ही साथ इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड फिट करता है। एक इलेक्ट्रोड आपको पता है कैथोड होता है, दूसरा इलेक्ट्रोड क्या होता है, एनोड। कैथोड और एनोड की बात करें तो कैथोड आपको पता है ये बैटरी के नेगेटिव सिरे से और एनोड हमेशा बैटरी के पॉजिटिव सिरे से क्या होता है, जुड़ता है। ठीक है, यहां ये क्या करता है कि जो प्रेशर है, गैस का जो प्रेशर है वो बहुत कम करता है और साथ ही साथ इस गैस के अंदर वैद्युत धारा प्रवाहित करता है और जो धारा है वो बहुत ज्यादा प्रवाहित करता है जिसका विभव लगभग लगभग दस हजार वोल्ट होता है। सीधी सी बात यह है, वो एक प्रैक्टिकल कर रहा है, वो एक विसर्जन नलिका ले रहा है, विसर्जन नलिका में गैस भर रहा है, गैस का प्रेशर को कम रख रहा है, साथ ही साथ इसके अंदर हाई वोल्टेज पर धारा क्या कर रहा है, प्रवाहित कर रहा है। तो क्या होता है, जब हम किसी गैस के अंदर धारा प्रवाहित करते हैं तो गैस क्या हो जाती है, आयनाइज हो जाती है। गैस क्या हो जाती है, आयनाइज। आयनाइज होने का मतलब यह है कि उसमें से क्या बाहर निकल जाते हैं, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल जाते हैं। जैसे आपको पता है कोई सी भी गैस हो, जैसे हीलियम गैस है, तो हीलियम गैस में भी क्या होगा, बहुत सारे हीलियम हीलियम के परमाणु होंगे और उनमें जैसे ही आप धारा प्रवाहित करोगे तो उनमें से क्या बाहर निकल जाते हैं, इलेक्ट्रॉन। तो इसने जो यहां पर गैस काम में ली और जैसे ही उसके अंदर उसने धारा प्रवाहित की तो क्या होगा, फाइनली होगा ये कि गैस आयनाइज होगी और इसमें से क्या बाहर निकल जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल जाएंगे इस तरह से। यही तो होगा। अब आपको पता है कि जो कैथोड है ये तो सीधी सी बात है नेगेटिव सिरा होता है और एनोड क्या होता है, पॉजिटिव सिरा होता है। इलेक्ट्रॉन्स पर आप सबको पता है कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। नेगेटिव चार्ज वाला विपरीत इलेक्ट्रोड पर जाएगा, तो सीधी सी बात है ये इलेक्ट्रॉन कैथोड पर जाएंगे या एनोड की तरफ जाएंगे, एनोड की तरफ जाएंगे इस तरह से। तो वास्तव में तो ये होता है, वास्तव में तो ये होता है, ठीक है। लेकिन वो क्या करता है, प्रैक्टिकल करता है। विलियम्स क्रुक्स क्या करता है, एक डिस्चार्ज ट्यूब ले लेता है, उसके अंदर क्या करता है, गैस भर लेता है, प्रेशर को कम कर लेता है, धारा प्रवाहित करता है उच्च विभव पर। तो क्या देखता है, वो ये देखता है कि यहां उसको ऐसा लगता है कि कैथोड से कुछ किरणें निकल रही हैं। मतलब किताबों में तो ये लिखा रहता है कि ब्लू कलर की किरणें निकलती हैं, उसको ऐसा लगता है कि कैथोड से कुछ किरणें निकल रही हैं, लेकिन वास्तव में अगर हम सोचें तो एक्सपेरिमेंट में यहां ये क्या होता है कि यहां वो एक जिंक सल्फाइड का पर्दा लगाता है। क्या लगता है, जिंक सल्फाइड का पर्दा। तो हुआ हुआ क्या होगा, गैस आयनाइज हुई होगी, गैस में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकले होंगे, इलेक्ट्रॉन कहां भागे होंगे, एनोड की तरफ यहां भागे होंगे, और भागेंगे इलेक्ट्रॉन तो भागे हुए इलेक्ट्रॉन इस जिंक सल्फाइड की पर्दे पर टकराएंगे, और पर्दे पर टकराएंगे तो क्या उत्पन्न करेंगे, चमक उत्पन्न करेंगे। तो इस ट्यूब के अंदर उसको ऐसा उत्पन्न लगता है कि यहां पर एनोड की तरफ यहां चमक उत्पन्न हो रही है, एनोड के पीछे जो हमने जिंक सल्फाइड का पर्दा लगाया है उस पर क्या उत्पन्न हो रही है, चमक उत्पन्न हो रही है। तो उसने कहा कि ये किरणें सीधी सी बात है कैथोड से निकल रही है, तो कैथोड से एनोड की तरफ जो किरणें निकलती हैं उन्हीं किरणों को हम क्या कहते हैं, कैथोड किरणें कहते हैं। समझ में आ गई बात? और वास्तव में देखा जाए तो कैथोड किरणें क्या है? कैथोड किरणें कुछ ही नहीं है, इलेक्ट्रॉन का पुंज है, इलेक्ट्रॉन के गुच्छे हैं। यहां वास्तव में कौन भाग रहा है? इलेक्ट्रॉन ही तो भाग रहे हैं। तो कैथोड से एनोड की तरफ जो किरणें चलती हैं उन्हीं किरणों को हम क्या कहते हैं, कैथोड किरणें कहते हैं। अब इसकी पहली प्रॉपर्टी क्या है कि ये जो रेस चलती है ये सरल सीधी रेखा में क्या करती है, गमन करती है। लेकिन ये सरल सीधी रेखा में तभी गमन करती है जब यहां पर कोई भी क्या नहीं लगना चाहिए, यहां पर कोई भी वैद्युत या चुंबकीय क्षेत्र नहीं लगा हुआ होना चाहिए, तभी ये कैथोड किरणें सरल सीधी रेखा में क्या होंगी, गमन करेंगी। देखिए इलेक्ट्रॉन बाद में खोजा गया, पहले कैथोड किरणों की खोज हुई। एक एक्सपेरिमेंट होता है विलियम क्रुक्स का, ये सारा काम करता है तो उसको लगता है कि कैथोड से एनोड की तरफ किरणें चलती हैं, उन्हीं किरणों को वो क्या करता है, कैथोड किरणें कहता है। वास्तव में और जब इसने इसके बारे में देखा गया तो देखा गया कि कैथोड किरणें सरल सीधी रेखा में गति करती हैं, लेकिन सरल सीधी रेखा में ये तभी गति करती हैं जब यहां पर ना तो किसी तरह का इलेक्ट्रिक फील्ड होना चाहिए और ना यहां किसी तरह का क्या होना चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड होना चाहिए। अगर यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो सीधी सी बात है, आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड में एक तरफ तो पॉजिटिव होगा और दूसरी तरफ कैसा होगा, नेगेटिव। अब आपको पता है कैथोड किरणें वास्तव में क्या है, कैथोड किरणें वास्तव में तो इलेक्ट्रॉन ही। अब ये वास्तव में इलेक्ट्रॉन है, ये नेगेटिव पार्टिकल्स हो गए। अब नेगेटिव पार्टिकल्स नेगेटिव की तरफ जाएंगे या पॉजिटिव की तरफ जाएंगे, पॉजिटिव की तरफ जाएंगे। तो वैद्युत क्षेत्र के अंदर जब हम कैथोड किरणों को प्रवाहित करते हैं तो वो धनावेशित प्लेट की तरफ मुड़ जाती हैं। इससे ये पता चलता है कि कैथोड किरणें ऋणावेशित कणों से मिलकर बनी है। इन्हीं ऋणावेशित कणों को आगे चलकर क्या कहा गया, इलेक्ट्रॉन कहा गया। तो मेरे हिसाब से कैथोड किरणों का एक्सपेरिमेंट समझ में आया। अपनी कॉपी में कच्चा सा इसको बनाओ, फिर इसकी विशेषताएं लिखो जो आपसे आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड 2018 में पूछी गई। मैंने कहा ना अपन को केवल वही चीज पढ़नी है जो आपसे एग्जामिनर बार-बार पूछता है। केमिस्ट्री का फिक्स सिनेरियो है, वो इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछेगा। हेडिंग डाल लेंगे, कैथोड किरणें, एक्सपेरिमेंट करता है सर विलियम क्रुक्स। बस थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। यहां आपको थ्योरी में नहीं लिखना बहुत ज्यादा बातें, बस हल्का सा लिखना चाहो तो ये लिख सकते हो कि जो प्रेशर है वो हाई है या लो है, निम्न दाब है और जो उच्च विभव है। बहुत कुछ नहीं लिखना ज्यादा, ऑब्जेक्टिव पैटर्न अलग होता है। आयनाइज होने का मतलब होता है उसमें से इलेक्ट्रॉन का बाहर निकल जाना। तो सीधी सी बात है, गैस में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएंगे और वो इलेक्ट्रॉन इधर भागते हैं।
बोलू, लिख लिया बेटा। अब लिखे विशेषताएं, क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, विशेषताएं, और लिख ले, यहां लगा भी ले, आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड 2018 एग्जाम्स के क्वेश्चन आपको बिल्कुल रटे हुए होने चाहिए, इसी से आपको आइडिया लगेगा एग्जामिनर हमसे क्या पूछता है। आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड 2018 पहली विशेषता नंबर एक, नंबर एक, वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में, वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में, ये ये ऑप्शन लिखे हुए आए थे, वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में, वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र, बोर्ड पे लिख दिया है, कोई बात नहीं, अपने से हिंदी का पेपर नहीं है, त्रुटि हो भी तो कोई दिक्कत नहीं है। वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में, वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में सरल सीधी रेखा में गति करती है। वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में सरल सीधी रेखा में गमन करती है। शॉर्ट में लिख लेंगे, सरल सीधी रेखा में गमन, कोई थ्योरी नहीं लिखनी, शॉर्ट में लिखना। समझ में आ गया? सेकंड पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है, जैसे मान लीजिए ये कैथोड किरणें चल रही है, कैथोड किरणें क्या है, प्रकाश के वेग से गतिमान होती है। अगर आपके इसके राह में कोई पहिया रख दोगे तो वो इस पहिए, जैसे ही कैथोड किरणें इस पहिए से टकराती हैं, ये पहिया क्या होने लग जाता है, घूमने लग जाता है। इसका मतलब कैथोड किरणें मैकेनिकल इफेक्ट दिखाती है, यांत्रिक प्रभाव दिखाती है। यांत्रिक प्रभाव का मतलब यहां यही इसी से है कि जैसे ही कैथोड किरणें इससे टकराती हैं, ये पहिया क्या करने लग जाता है, रोटेट करने लग जाता है। इसका मतलब यह है कि कैथोड किरणों के राह में कोई अगर हल्का पहिया रख दिया जाए तो कैथोड किरणें जैसे ही तेजी से उससे टकराएंगी, वो हल्का पहिया घूमने लग जाता है। इस प्रभाव को बोलते हैं यांत्रिक प्रभाव दर्शाती है। तो सेकंड पॉइंट शॉर्ट में लिखेंगे, केवल यांत्रिक प्रभाव दर्शाती है, यांत्रिक प्रभाव दर्शाती है। ठीक है। तीसरी पॉइंट क्या है कि जैसे मान लीजिए अपने ऊपर लाइट पड़ती है तो अपनी छाया बनती है, उसी तरीके से जो कैथोड किरणें हैं अगर उनकी राह में आप कोई वस्तु रख दो और उसके ऊपर अगर कैथोड किरणें डालें तो वो कैथोड किरणें दूसरी तरफ उसकी क्या बनाने लग जाती हैं, छाया प्रदान करती है। तो थर्ड पॉइंट लिखेंगे, छाया प्रदान करती है। समझ में आ गया? शेडो बना देती है, राह में स्थित वस्तु की छाया प्रदान करती है। ठीक है। चौथा पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में, वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में, अब आप सबको पता है वैद्युत क्षेत्र में दो प्लेट्स होती हैं, एक तो पॉजिटिव प्लेट्स है और दूसरी कौन सी प्लेट है, नेगेटिव प्लेट।
समझ में आ गई बात? जैसे ही आप यहाँ पर कैथोड रेज डालेंगे, अब आप सबके दिमाग में तो पहले ही है कि कैथोड रेज कुछ भी नहीं है, कैथोड रेज कुछ नहीं, इलेक्ट्रॉन्स है, बीटा पार्टिकल्स है, इलेक्ट्रॉन्स है। तो सीधी सी बात है किस तरफ मुड़ेंगी, नेगेटिव प्लेट की तरफ या धनावेशित प्लेट की तरफ, पॉजिटिव। तो अगला पॉइंट लिखें, वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में, वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में कैथोड किरणें, वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में कैथोड किरणें धनावेशित प्लेट की तरफ मुड़ जाती हैं। वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में कैथोड किरणें धनावेशित प्लेट की तरफ मुड़ जाती हैं। वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में कैथोड किरणें धनावेशित प्लेट की तरफ मुड़ जाती हैं, जिससे पता चलता है, जिससे पता चलता है कि, जिससे पता चलता है कि कैथोड किरणें, जिससे पता चलता है कि कैथोड किरणें ऋणावेशित कणों से मिलकर बनी है, कि कैथोड किरणें ऋणावेशित कणों से मिलकर बनी है, जिन्हें इलेक्ट्रॉन कहा गया, जिन्हें इलेक्ट्रॉन कहा गया। समझ में आ गई बात? होता क्या है, एक्सपेरिमेंट तो विलियम्स क्रुक्स करता है और फिर वो वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में जो प्रभावित करता है तो क्या देखता है कि कैथोड किरणें पॉजिटिव प्लेट की तरफ मुड़ गई, तो इसका मतलब कैथोड किरणें ऋणावेशित कणों से मिलकर बनी है। और बाद में जे जे जो थॉम्सन है वो इन ऋणावेशित कणों को ही क्या कहता है, इलेक्ट्रॉन्स कहता है। और बाद में एक साइंटिस्ट आता है स्टोनी, वो इस ऋणावेशित कण का नामकरण भी करता है। वो पर्टिकुलर इस चीज को क्या कहता है कि इस चीज को कहता है जो इलेक्ट्रॉन नामकरण है वो स्टोनी ने किया है। किसने किया है? स्टोनी। आपसे कहे एक्सपेरी, हमसे कभी ये नहीं पूछे जाते साइंटिस्ट केमिस्ट्री में, जनरल बात है कि कैथोड किरणों के बारे में विलियम्स क्रुक्स बना, बताता है और इलेक्ट्रॉन्स के बारे में कौन बताता है, जे जे थॉम्सन। समझ में आ गया पॉइंट? अगला पॉइंट देखें। अब सोचो, मान के चलो मैं इसके अंदर हाइड्रोजन गैस भर देता, हाइड्रोजन गैस भर देता, अब मैं इसमें धारा प्रवाहित करता तो हाइड्रोजन गैस में से इलेक्ट्रॉन निकलते। अगर मैं इसके अंदर हीलियम गैस भर देता तो इलेक्ट्रॉन भी किसमें से निकलते, हीलियम में से निकलते। कल ही मैंने बता दिया था कि इस इलेक्ट्रॉन के लिए क्यू फिक्स होता है। इलेक्ट्रॉन का आवेश कल हमने पढ़ा था 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। हमने पढ़ा था इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है कल हमने पढ़ा था 9.1 point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन के जी।
तो आप यहाँ कोई सी भी गैस रख लीजिए, उसमें से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और वो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन किस तरफ़ जाने लगेंगे, कैथोड से किधर जाने लगेंगे, एनोड की तरफ़। तो वो कहता है कि जो कैथोड किरणों की प्रकृति है, भाई कैथोड किरणों की नेचर क्या है कि कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन से मिलकर बनी हुई है। अब आप किसी में से भी इलेक्ट्रॉन, किसी कोई सी भी यहाँ गैस भर लीजिए, उसमें से क्या बाहर निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, और वो इलेक्ट्रॉन कैथोड से कहां जाएंगे, एनोड की तरफ जाएंगे। तो वो कहता है कि कैथोड किरणों की जो प्रकृति है वो इस बात पर निर्भर नहीं करती कि आपने विसर्जन नलिका में कौन सी गैस भरी है, क्योंकि आप विसर्जन नलिका में कोई सी भी गैस भर लो, अगर आप हाइड्रोजन गैस भर लोगे तो उसमें से इलेक्ट्रॉन निकल निकलेंगे, वो एनोड की तरफ जाने लग जाएंगे। अगर आप इसमें से हीलियम गैस भर लोगे तो उसमें से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, वो किधर जाने लग जाएंगे, एनोड की तरफ। तो कुल मिला के कैथोड किरणों तो कैथोड किरणों तो इलेक्ट्रॉन से मिलकर बनी है। अगर आप यहां कोई सी भी गैस भर लोगे तो उसमें से क्या बाहर निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, और उन इलेक्ट्रॉनों से ही आगे चलकर क्या बनने लग जाएगी, कैथोड किरणें बन, बनने लग जाएगी। तो वो कहता है कि कैथोड किरणों की जो प्रकृति है वो विसर्जन नलिका में जो आपने गैस भरी है उस पर निर्भर नहीं करती, क्योंकि कैथोड किरणों तो इलेक्ट्रॉन से मिलकर बनी है। हर इलेक्ट्रॉन के लिए क्यू फिक्स होता है, हर इलेक्ट्रॉन के लिए एम फिक्स होता है। तो आप कोई सी भी यहां गैस भर लीजिए, हमेशा यहां से क्या बाहर निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन, और उन्हीं इलेक्ट्रॉनों से आगे चलकर क्या बन जाएंगी, कैथोड किरणें बनेगी। तो अगला पॉइंट लिखें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यही आरपीएससी ने पूछा था, कैथोड किरणों की प्रकृति, कैथोड किरणों की प्रकृति, कैथोड किरणों की प्रकृति विसर्जन नलिका में प्रयुक्त, विसर्जन नलिका में प्रयुक्त, विसर्जन नलिका में प्रयुक्त, विसर्जन नलिका में प्रयुक्त गैस की प्रकृति, गैस की प्रकृति, गैस की प्रकृति तथा तथा इलेक्ट्रोड की प्रकृति, तथा इलेक्ट्रोड की प्रकृति, यानी ये इलेक्ट्रोड किसके बने, समझ में आ गया, तथा इलेक्ट्रोड की प्रकृति पर निर्भर नहीं करती, पर निर्भर नहीं करती। ठीक है, जैसे मान लीजिए हम एक कैथोड किरण की एक प्रॉपर्टी देखते हैं कि कैथोड किरणों के लिए हम Q by M निकालना चाहते हैं। अब मान लीजिए मैंने यहां हाइड्रोजन गैस भर ली, तो जैसे ही आप धारा प्रवाहित करोगे हाइड्रोजन गैस में से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। अब आप सबको पता है कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश निश्चित है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है, 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। बस फर्क यह है ये नेगेटिव में होगा। आ रहा समझ में? अगर मैं इसका द्रव्यमान देखूं, द्रव्यमान मैंने कल ही बता दिया था, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होगा, 9.1 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन के जी, और ग्राम में लिखना हो तो कितना हो जाएगा, 10 की घात माइनस अट्ठाईस ग्राम होगा, नहीं होगा? जब आप इसको सॉल्व करोगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, minus one point seven six into ten की पावर एट, ऊपर यूनिट लगेगी कूलाम और नीचे यूनिट क्या लगेगी, ग्राम।
अब आप यहाँ पर कोई सी भी गैस भर लीजिए, उसमें से क्या बाहर निकलेंगे? इलेक्ट्रॉन। और हर इलेक्ट्रॉन के लिए क्यू बाई एम अलग अलग आएगा या निश्चित आएगा? निश्चित ही आएगा। तो वो कहता है कि जो कैथोड किरणों की जो प्रॉपर्टीज होती है वो इस बात पर निर्भर नहीं करती कि आपने यहाँ कौन सी गैस भरी है, या इस बात पर निर्भर नहीं करती कि आपने ये इलेक्ट्रोड किसके बनाए। कैथोड किरणों के लिए जैसे एग्जाम्पल की बात करें कि कैथोड किरणों में आप कोई सी भी यहाँ गैस भर दीजिए, कैथोड किरणों के लिए अगर आप क्यू बाई एम निकालोगे तो वह कोई सी भी गैस भर दीजिए, हमेशा उसकी वैल्यू कितनी आएगी? 1.76 इंटू टेन की पावर एट कूलाम अपॉन ग्राम। अब आपसे आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया, मैं आपको चार, चारों पॉइंट बताता हूं। आपसे पूछा गया कैथोड किरणों की, क्यों? क्योंकि हमारी इलेवेंथ क्लास की बुक के अंदर है, इसीलिए हमारे से क्वेश्चन पूछा गया। कल भी मैंने आपसे कहा पढ़ना है तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक पढ़नी है। इस तरह से हमसे पूछा गया कि कैथोड किरणों के लिए इनमें से कौन सी विशेषता नहीं है। पहला पॉइंट, वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में सरल सीधी रेखा में गति करती हैं, बिल्कुल सही। दूसरा, कैथोड किरणें यांत्रिक प्रभाव दर्शाती हैं, बिल्कुल सही। तीसरा, वैद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में कैथोड किरणें धनावेशित प्लेट की तरफ मुड़ जाती हैं, बिल्कुल सही। चौथा, कैथोड किरणों की जो प्रकृति है वो विसर्जन नलिका में प्रयुक्त गैस की प्रकृति पर निर्भर करती है। इसका मतलब यह है कि यहां अलग-अलग गैस भरी जाए तो क्यू बाई एम का मान अलग-अलग आएगा या एक ही आएगा? एक ही आएगा, क्योंकि कैथोड किरणों के लिए जो क्यू बाई एम का मान है वो आप यहां कोई सी भी गैस भर लीजिए हमेशा कैसा आएगा? निश्चित ही आएगा। यानी कैथोड किरणों की जो प्रकृति है वो विसर्जन नलिका में जो आपने गैस भरी है या जो आपने इलेक्ट्रोड बनाए हैं इनकी नेचर पर निर्भर नहीं करती। लेकिन हाँ, एनोड किरणों में, एनोड किरणों में डिपेंड करेगी, वो अपने कोर्स में नहीं है, अपने कोर्स में केवल कैथोड किरण उतार। क्यू बाई एम लिख लें, कैथोड किरणों के लिए क्यू बाई एम लिख लें, क्यू बाई एम, चाहे वो कैथोड किरणें बोले या इलेक्ट्रॉन बोले, एक ही बात है। आगे बेटा समझ में? तो कैथोड किरणें जब आप पढ़ेंगे तो बहुत शॉर्ट में तीन चार बातें निकल के आई केवल, ठीक है, आगे समझ में। अब अगला पॉइंट, कुछ सामान्य शब्दावली हैं जिन पर एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछता है। शब्दावली, पहला पॉइंट लिखें, फर्स्ट पॉइंट, जैसे आप किसी भी तत्व को रिप्रेजेंट करते हो तो उसका तरीका होता है जेड एक्स ए। किसी भी तत्व को जब आप रिप्रेजेंट करते हो तो उसका तरीका होता है जेड एक्स ए। क्या मतलब है? जैसे मान लीजिए मैंने कार्बन को रिप्रेजेंट किया तो कैसे करूंगा, सिक्स सी ट्वेल्व। अब आप सबको पता है ये जो नीचे लिखा है ये इसका परमाणु क्रमांक है, और परमाणु क्रमांक हमें ये जानकारी देता है कि इसके अंदर कितने प्रोटॉन। जैसे आपने कहा सबने रटा है हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक, सबने रटा है हीलियम का दो, लिथियम का तीन, बेरिलियम का चार। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो कार्बन का जैसे परमाणु क्रमांक छह है तो इसका मतलब यह है कि इसके नाभिक में प्रोटॉन की संख्या कितनी है, छह है। ठीक है, अब आप सबको पता है कि परमाणु उदासीन होता है। इसका मतलब उदासीन होने के कारण जितने इसमें प्रोटॉन की संख्या होती है उतनी ही इसमें किसकी संख्या होती है, इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है। समझ में आ गई होगी बात। इसके ऊपर लगातार 2015, 2018 इन पे क्वेश्चन आए हैं, तो इसलिए छोटा सा जल्दी से अपन पढ़ लेंगे क्योंकि ये सारी चीजें आप जानते हैं। तो लिखे अगली हेडिंग, शब्दावली में लिखे सबसे पहला पॉइंट जेड एक्स ए। देखिए यहां जेड बराबर, यहां जेड बराबर आप सब जानते हैं जेड को क्या बोलते हैं, परमाणु क्रमांक। यहां जेड बराबर परमाणु क्रमांक, और परमाणु क्रमांक आपको किसकी जानकारी देता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन की। सही रूप से परमाणु क्रमांक की सही परिभाषा यह है कि परमाणु क्रमांक आपको यह बताता है कि इसके नाभिक में कितने प्रोटॉन हैं। समझ में आई बात? इस समय वर्तमान के अंदर जो हम तत्वों की बात करेंगे वो हम एनसीईआरटी के हिसाब से 118 तत्व पढ़ेंगे। कितने पढ़ेंगे? 118। तो समझ में आ गया होगा परमाणु क्रमांक का मतलब उसमें कितने प्रोटॉन है। और आप सबको पता है परमाणु क्रमांक हमें इलेक्ट्रॉन की जानकारी भी देता है, लेकिन ये कब देगा, ये किस केस में देगा, जब परमाणु कैसा है, जब हमें पता है परमाणु कैसा होता है, उदासीन। लिखते चलो, ठीक है। दूसरी चीज ए, ए को आप जानते हैं, दो शब्द बोलते हैं, द्रव्यमान संख्या, और इसी को न्यूक्लियॉन्स भी कहा जा सकता है। न्यूक्लियॉन्स का मतलब जो नाभिक में है वो चीज है।
न्यूक्लियॉन्स का मतलब जो नाभिक में है वो चीजें, और आप सबको पता है नाभिक में दो चीजें हैं, proton plus neutron, proton plus neutron. समझ में आई बात? या हम ये भी लिख सकते हैं द्रव्यमान संख्या। अब आप सबको पता है प्रोटॉन की संख्या किसके बराबर होती है? जेड के बराबर, जेड प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। जितने प्रोटॉन होते हैं वही तो उसका परमाणु क्रमांक होता है। आया समझ में? इसका मतलब न्यूट्रॉन की संख्या अगर आपको फाइंड आउट करनी है तो एक फॉर्मूला तो है ए माइनस प्रोटॉन की संख्या, और दूसरा फॉर्मूला क्या है? ए माइनस जेड। हाँ, न्यूक्लियॉन्स का मतलब न्यूक्लियस में जो है, न्यूक्लियॉन्स होता है न्यूक्लियस में है जो, और न्यूक्लियस में आपको दो चीजें हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। जो हमारी द्रव्यमान संख्या है, जो हमारा मास नंबर है, इसी को ही न्यूक्लियॉन्स कहते हैं। न्यूक्लियॉन्स, न्यूक्लियॉन्स का मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या, इन दोनों को मिलाकर ही द्रव्यमान संख्या बोल लो या न्यूक्लियॉन्स बोल लो, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, यानी न्यूट्रॉन की संख्या बराबर ए माइनस प्रोटॉन या न्यूट्रॉन की संख्या ए माइनस जेड। इस पर आरपीएससी आपसे दो बार क्वेश्चन पूछ चुकी, दोनों छोटे-छोटे से क्वेश्चन है, दो मिनट में आप कर लेंगे। लिखा क्वेश्चन। एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है 35 ब्रोमीन 80, ये आपसे रीट में भी पूछा गया था। 35 ब्रोमीन 80, ग्यारहवीं का एग्जाम्पल, राजस्थान बोर्ड की बुक का एग्जाम्पल, यही क्वेश्चन आपसे रीट में भी पूछा गया था जो पहले हुई थी। 35 ब्रोमीन 80 में, 35 ब्रोमीन 80 के नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या, 35 ब्रोमीन 80 के नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या। आगे समझ में? आप सबको पता है ये जो चीज है ये परमाणु क्रमांक है, इसका मतलब परमाणु क्रमांक आपको प्रोटॉन की संख्या बताता है, इसका मतलब इसमें प्रोटॉन की संख्या कितनी है? 35 है। समझ में आया? 35 ब्रोमीन 80, आप सबको पता है, रटते भी हो, ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक 35, ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक 35, इसका मतलब उसमें प्रोटॉन की संख्या कितनी है? 35। और आप सबको पता है परमाणु उदासीन है, इसीलिए मैं इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या भी कितनी होगी? 35। और न्यूट्रॉन की संख्या अगर आपको फाइंड आउट करनी है तो क्या करेंगे? ए, ए माइनस क्या करेंगे? जेड, 80 में से किसको माइनस कर लेंगे? 35। और आपके पास आंसर कितना आ गया? आ गया होगा समझ। ये आपसे रीट में पूछा गया था क्वेश्चन।
हमें यह पता होना चाहिए जो थ्योरी पढ़ रहे हैं इससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव में क्या बनता है। कोई वहाँ लिखना तो है नहीं, वहाँ तो आपको ये देखना है कि क्वेश्चन कैसे बने, ठीक है। अब आपसे आरपीएससी ने पिछली बार बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन पूछा, वो भी लिख लें, खुद ही फाइंड आउट कर लेंगे। उसने कहा ट्वेंटी ए फोर्टी, दो एलिमेंट्स की बात करता है, ट्वेंटी ए फोर्टी व थर्टी फाइव बी एट्टी के, के नाभिक में, के नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या का अनुपात, ये आपसे आरपीएससी में पूछा गया, ये आपसे आरपीएससी सेकंड ग्रेड 2018। आजकल नहीं आते ऐसे इजी क्वेश्चन, वो 2018 वाला थोड़ा सा केमिस्ट्री काफी इजी थी उसमें। आगे समझो, सीधी सी बात है, इसमें न्यूट्रॉन निकाल लोगे, 40 में से 20 गया तो कितना रह जाएगा 20, 80 में से 35 गया तो 45, ऑप्शन था 4 अनुपात। आगे समझ लो, ठीक है। अगला जो पॉइंट्स है जिस पर आरपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछ चुकी, वो पॉइंट लिखे, लिखे अगला पॉइंट। किसी भी परमाणु से आयन बनने के लिए केवल इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होता है। क्या मतलब है? आप सबने पढ़ा है कि जब परमाणु इलेक्ट्रॉन त्यागता है तो धनायन बनता है, और परमाणु जब इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो ऋणायन बनता है। इसका मतलब किसी भी परमाणु से अगर कोई आयन बन रहा है तो या तो इलेक्ट्रॉन त्यागे जाएँगे या इलेक्ट्रॉन गेन किए जाएँगे। यानी किसी परमाणु और उसके आयन में केवल और केवल इलेक्ट्रॉन में अंतर होता है। क्या मतलब है? जैसे मैं बात करूँ सोडियम की, और आप सबको पता होता है कि जो हमारा सोडियम है, इसका परमाणु क्रमांक 11 होता है, ठीक है? यानी इसके अंदर प्रोटो, सोडियम 11 Na 23 proton की संख्या 11 है। फ़िलहाल ये उदासीन है तो इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या भी कितनी है? 11 है। और इसमें न्यूट्रॉन की संख्या आप सबको पता है कितनी है? 12 समझ में आ गया? लेकिन अगर सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो सबने देखा होगा इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ एक। दो आठ एक। पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन वन एस टू, दूसरी कक्षा में two S two two P six आठ इलेक्ट्रॉन, और तीसरी कक्षा में एक, थ्री एस वन। इतना आइडिया सबको रहता है। सबने सुना है लुइस कॉसेल का अष्टक नियम। हर कोई परमाणु ये चाहता है कि उसके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाए, आठ। उसके लिए या तो वो इलेक्ट्रॉन त्यागता है या इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ग्रहण करता है। अब आप सबको पता है कि सोडियम क्या करेगा अष्टक पूरा करने के लिए सात त्यागेगा या एक सात ग्रहण करेगा या एक त्यागेगा, एक त्यागेगा। तो ये एक इलेक्ट्रॉन त्यागता है। समझ में आ गई बात? इसीलिए सोडियम मेटल है। मेटल वो चीज़ होती है जो इलेक्ट्रॉन को क्या करे, त्यागे। अब जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन को त्यागेगा, तो जब कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन त्यागता है तो आप सबको पता है वो क्या बन जाएगा, धनायन बन जाएगा। आया समझ में? क्या प्रोटॉन की संख्या में कोई चेंज आएगा सोडियम और सोडियम धनायन में? तो आप कहोगे प्रोटॉन की संख्या तो सोडियम में भी 11 है और सोडियम धनायन में भी 11 है। क्या न्यूट्रॉन की संख्या में कोई चेंज आएगा? न्यूट्रॉन की संख्या में भी कोई चेंज नहीं आएगा। इसमें भी न्यूट्रॉन 12 है तो इसमें भी न्यूट्रॉन 12 है। चेंज किसमें आएगा? इलेक्ट्रॉन की संख्या में। इसके अंदर 11 इलेक्ट्रॉन है, जबकि इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो जाती है? 10 हो जाती है। हम ये कहते हैं कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन परमाणु क्रमांक क्या है? तो आप ये कहते हो कि परमाणु क्रमांक प्रोटॉन की संख्या है। कभी ये नहीं कहा जाता परमाणु क्रमांक इलेक्ट्रॉन की संख्या, क्योंकि जब परमाणु उदासीन होता है उसी समय आप ये कहते हो कि जितने प्रोटॉन है उतने ही क्या है, इलेक्ट्रॉन है। लेकिन जब आयन बन जाता है तो धनायन बनता है तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कम होती है और ऋणायन बनता है तो इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा होती है। समझ में आ रही है बात? अब आप खुद भी सोच सकते हो, जब धनायन है तो इसका मतलब यह है जितना धनायन है, जैसे मैं कहूँ सोडियम धनायन, सोडियम धनायन, तो इसका मतलब धनायन जब बनेगा तो उसमें इलेक्ट्रॉन कम होंगे। कितने इलेक्ट्रॉन कम होंगे? प्रोटॉन से एक कम। तो सोडियम का परमाणु क्रमांक 11, 11 में से एक चला गया तो कितने रह जाएँगे? 10। समझ में आई बात? जैसे मैं बात करूँ क्लोरीन की, 17 क्लोरीन 35, दिख रहा होगा प्रोटॉन 17, उदासीन है तो इलेक्ट्रॉन भी 17, न्यूट्रॉन 18, विन्यास 2 8 7, पहले कोष में दो, दूसरे में आठ, तीसरे में सात। क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा।
ताकि अष्टक पूरा हो जाए। तो प्रोटॉन तो सत्रह होंगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़कर एक एक्स्ट्रा हो जाएगी, सत्रह की जगह क्या हो जाएगी? अट्ठारह। आया समझ? न्यूट्रॉन तो कितने रहेंगे? अट्ठारह ही रहेंगे। अब आपको पता है सत्रह प्रोटॉन सत्रह इलेक्ट्रॉन को उदासीन कर देंगे, फिर भी एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन रह गया, और उस एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन के कारण धनावेश आएगा या ऋणावेश आएगा? ऋणावेश, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के कारण नेगेटिव चार्ज आता है। यही कारण है कि क्लोरीन परमाणु जब इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उसके ऊपर कैसा चार्ज आ जाता है? नेगेटिव चार्ज। समझ में आ गई बात? अब इस पर ऑब्जेक्टिव कैसे बनेगा? दो तीन तरीके से बनेगा, अभी मैं बता रहा हूं। सोडियम और Na plus ion आखिरकार किस बात में भिन्नता रखते हैं? क्या इनमें प्रोटॉन की संख्या अलग अलग है, क्या इनमें न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग है, या इनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या अलग अलग है? तो आंसर क्या जाएगा? इलेक्ट्रॉन की संख्या। कोई भी परमाणु और जो उसका आयन होता है, कोई भी परमाणु और जो उसका आयन होता है, उन दोनों में किस चीज में अंतर होता है? इलेक्ट्रॉन की संख्या में अंतर। सोडियम और सोडियम आयन में प्रोटॉन न्यूट्रॉन तो उतने ही है, लेकिन अंतर किस बात का है? इलेक्ट्रॉन का। यहां तक उतारे, फिर मैं आगे आपको बताता हूं। इस पर आर, हमारे जो इलेवेंथ बुक है उसमें कैसे क्वेश्चन है और इसमें कैसे है, और आरपीएससी ने कैसे पूछा था इसमें। थ्योरी दो लाइनों की है, फिर आपको ये देखना इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या बनेगा। अब हमारे समझ में आ जाएगा इससे रिलेटेड क्वेश्चन तीन तरह से बनाता है एग्जामिनर। तभी तो कहते हैं क्लोरीन अधातु है। अधातु कौन होती है? जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करे, और धातु कौन होता है? जो इलेक्ट्रॉन को त्यागे। इलेक्ट्रॉन वो क्यों त्याग रहा है? ताकि उसका स्टक पूरा हो जाए। ये इलेक्ट्रॉन क्यों ग्रहण कर रहा है? ताकि इसका स्टक पूरा हो जाए। अपन कहते हैं ना ये मेटल है, ये नॉन मेटल है। मेटल क्या है? मेटल का धर्म है इलेक्ट्रॉन त्यागना, और नॉन मेटल का धर्म क्या है? इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना। चले आगे बेटा पवन, चले। अब देखो, पहले अपन राजस्थान बोर्ड इलेवेंथ का एग्जाम्पल पढ़ रहे हैं। एग्जाम्पल्स है रावण अपनी इलेवेंथ क्लास का ये। फाइंड आउट द स्पीसीज, आपको वो बताना है कि वो स्पीसीज कौन सी है। Find out the species.
मतलब आपको यह बताना है कि वो क्या होगा, कौन सा आयन होगा या कौन सा परमाणु होगा। फाइंड आउट द स्पीसीज. वो कौन सा, वो कौन सी स्पीसीज होगी जिसमें प्रोटॉन की संख्या 16 हो, न्यूट्रॉन की संख्या भी 16 हो और इलेक्ट्रॉन की संख्या उसमें 18 हो। राजस्थान बोर्ड एग्जाम्पल, ठीक है। सबसे पहले आप ये देखें इसमें प्रोटॉन की संख्या कितनी है, 16। इसका मतलब परमाणु क्रमांक 16 जिसका है उसकी बात हो रही है, और परमाणु क्रमांक 16 किसका होता है, सल्फर का। समझ में आया? ऐसे क्वेश्चन को कैसे करेंगे? सबसे पहले ये देखेंगे कि प्रोटॉन 16 है, इसका मतलब परमाणु क्रमांक 16, और परमाणु क्रमांक 16 एटॉमिक नंबर 16 सल्फर का होता है। अब प्रोटॉन न्यूट्रॉन को नहीं देखना, अब अपन प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन को सोचेंगे। अगर जितने प्रोटॉन होते उतने ही इलेक्ट्रॉन होते तब तो ये उदासीन होता, लेकिन इसमें कितने इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, दो। एक इलेक्ट्रॉन एक ऋणावेश देता है तो दो इलेक्ट्रॉन दो ऋणावेश देंगे, इसका मतलब यहां सल्फाइड आयन की बात है। समझ में कोई दिक्कत? इसका मतलब इसमें दो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो इसका मतलब ये चीज क्या है, सल्फाइड आयन। ठीक है, जैसे मान लो एक एग्जाम्पल और हम कोशिश करें तो दूसरा एग्जाम्पल, प्रोटॉन तेरह, न्यूट्रॉन फोर्टीन, इलेक्ट्रॉन टेन। सबसे पहले सोचो कि प्रोटॉन तेरह, तेरह प्रोटॉन का मतलब परमाणु क्रमांक तेरह, तेरह एल्युमिनियम। समझ में आया? अब प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन को ध्यान से देखो, ये दोनों बराबर तो नहीं है, बराबर होते तब तो उदासीन होता। अब क्या ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा है या तीन प्रोटॉन ज्यादा है? तीन प्रोटॉन। इलेक्ट्रॉन ज्यादा होता है तब तो नेगेटिव चार्ज आता है, और प्रोटॉन ज्यादा होता है तो पॉजिटिव चार्ज। इसका मतलब ये कौन सा आयन है, A L plus three ion. ये अपने किसका एग्जाम्पल है, राजस्थान बोर्ड की बुक का ये वाला एग्जाम्पल है। जब आप पढ़ोगे तो आपको एग्जाम्पल सारे देखने हैं तो मिलेगा ये एग्जाम्पल। इसका आंसर ये, इसका क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए। अब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया इसी बेसिस के ऊपर, राज अपनी क्या कहते हैं, पुराना क्वेश्चन है, आजकल नहीं आता, आरपीएससी 2011।
क्वेश्चन पूछा गया, लिखें, जिंक प्लस टू के, जिंक प्लस टू के नाभिक में, जिंक प्लस टू के नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगी? जिंक प्लस टू के नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगी यदि द्रव्यमान संख्या सत्तर दी गई है? यदि द्रव्यमान संख्या सत्तर दी गई है। मुझसे पूछा गया है न्यूट्रॉन की संख्या। क्वेश्चन में द्रव्यमान संख्या दे रखी है सत्तर। मेरे पास फॉर्मूला है कि मुझे जब न्यूट्रॉन की संख्या निकालनी होती है तो मेरे पास फॉर्मूला है ए माइनस प्रोटॉन की संख्या। अरे आया समझ में? यही तो है। अब हमारे दिमाग में है यहाँ जिंक नहीं, जिंक प्लस टू आयन दे रखा है, जिंक है और zinc plus two ion. Clear, समझ में आया बेटा? जिंक का परमाणु क्रमांक तीस, तो इसका मतलब अगर इसके अंदर प्रोटॉन की संख्या तीस है तो अभी भी बताया जिंक में अगर प्रोटॉन की संख्या तीस है तो जिंक प्लस टू में भी प्रोटॉन की संख्या कितनी रहेगी? तीस ही रहेगी। प्रोटॉन तो सेम रहता है, इलेक्ट्रॉन के नंबर में अंतर होता है। तो मुझे पता चल गया न्यूट्रॉन की संख्या बराबर क्या है, ए माइनस प्रोटॉन की संख्या। अब आप सबको पता ही है कि द्रव्यमान संख्या तो बोलो कितनी है, सत्तर, और प्रोटॉन की संख्या यहाँ पर हमारे पास कितनी रहेगी, तीस, तो हमारा आंसर क्या जाएगा, चालीस। समझ में आ गया? तो थ्योरी वही है। अब अपने तीनों चारों तरीके के क्वेश्चन अपन को समझ में आ गए। अगर ये ऐसे पूछे तो हमें ये पूछना है। ये चार तरह के एग्जामिनर हमसे अब तक क्वेश्चन पूछ चुका है। कोई सी भी हो, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड कहाँ आया, ये रटा हुआ होना अपने दिमाग में रहना चाहिए। ये ऐसे पूछा। चला आगे। अब कुछ शब्दावलियाँ और हैं जो आपने सुनी भी होंगी। जैसे पहली टर्म होती है, बार बार हमारे एक शब्द काम आएगा, सम इलेक्ट्रॉनिक। सम इलेक्ट्रॉनिक नाम से ही पता चल रहा है कि जिनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होगी वो आपस में क्या होंगे, सम इलेक्ट्रॉनिक होंगे। पहला एग्जाम्पल, N two carbon monoxide C N minus ठीक है? अब आप सबको पता है नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात। अब यहाँ एक नाइट्रोजन थोड़ी है, दो है तो सात और सात, चौदह, क्योंकि इस नाइट्रोजन में भी सात होंगे और दूसरे में भी सात होंगे, सात और सात चौदह। कार्बन का परमाणु क्रमांक छह, ऑक्सीजन का आठ आठ और छह, चौदह। कार्बन का परमाणु क्रमांक छह, नाइट्रोजन का सात सात और छह, तेरह। नेगेटिव का मतलब एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिया गया, तेरह और एक कितना हो गया? चौदह। तो ये सम इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज हैं, क्योंकि इनमें नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन सब में कैसे हैं? बराबर है। जैसे मैं कहूँ, ठीक है, अब आपको पता है H minus hydride ion, hydrogen का परमाणु क्रमांक एक, यानी इसमें एक इलेक्ट्रॉन था, नेगेटिव का मतलब एक और आ गया, एक और एक कितने हुए? दो। हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, लिथियम का परमाणु क्रमांक तीन, प्लस का मतलब एक चला गया तो कितने रह गए? दो। Beryllium, hydrogen, helium, lithium, beryllium, परमाणु क्रमांक चार, चार इलेक्ट्रॉन थे लेकिन उसमें से कितने चले गए? दो, तो दो रह गए। आया समझ? मैं आपसे कहूँ जो जनरली मेरे सबसे ज्यादा काम आएगा वो ये काम आता है, A L plus three, M G plus two, N A plus, neon, F minus, O minus two, N minus three. ये सब सम इलेक्ट्रॉनिक है क्योंकि इनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर है। एल्युमिनियम का परमाणु क्रमांक तेरह, शुरू में तेरह इलेक्ट्रॉन, प्लस तीन का मतलब तीन चले गए दस। मैग्नीशियम में बारह, दो चले गए, धनायन आता ही तब जब इलेक्ट्रॉन त्यागे जाते हैं, दस। ग्यारह में से एक चला गया दस। नियॉन का परमाणु क्रमांक दस है, है ना, दस ही है। फ्लोरीन नौ, नेगेटिव का मतलब एक और आ गया, नौ और एक दस। ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक आठ, आठ और दो दस। नाइट्रोजन का सात, सात और तीन दस।
एग्जाम्पल नंबर चार, बार बार एक एग्जाम्पल और काम आएगा। Potassium ion, calcium ion, sulphide, chloride, argon. आपको तीन चार स्पीसीज दे देगा, पूछेगा इनमें सम इलेक्ट्रॉनिक कौन सी। पोटेशियम उन्नीस, एक चला गया अट्ठारह, कैल्शियम बीस, दो चले गए अट्ठारह, सल्फर सोलह, दो अट्ठारह आ गए अट्ठारह, क्लोरीन सत्रह और एक अट्ठारह, आर्गन अट्ठारह। ये सम इलेक्ट्रॉनिक्स है। आ गया होगा समझ में? ये सम इलेक्ट्रॉनिक है जिनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कैसी होती है, बराबर। मैं आपसे पूछूं क्या N2 और NO plus सम इलेक्ट्रॉनिक है क्या, सोच के बताएं, बताओ। N2 कितने इलेक्ट्रॉन, बोलो तो सही, सात क्यों, चौदह इलेक्ट्रॉन, सात दूनी चौदह। नाइट्रोजन कितना, सात, ऑक्सीजन कितना, आठ, आठ और सात पंद्रह, एक चला गया तो चौदह। तो इसका मतलब N2 और NO plus आपस में क्या है, आया समझ में? एक टर्म और आती है जिसे बोलते हैं आइसोइस्टर्स। पूछेगा नहीं लेकिन नोट्स पतले हो जाएंगे ना, फिर तुम कहोगे सर बाजार में कम पढ़ाते हैं सर। ये बात ही नहीं करेगा, बात तो सिर्फ और क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन ठीक है हमारी इलेवेंथ की बुक में ये सारी चीजें हैं तो अपन को थोड़ा आइडिया होना चाहिए। आइसोइस्टर्स, आइसोइस्टर में आपको दो बातें देखनी होती। आइसोइस्टर्स वो होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या समान, इलेक्ट्रॉन की संख्या समान, फिर तो सम इलेक्ट्रॉनिक होने चाहिए। अगर इलेक्ट्रॉन की संख्या समान है तब तो हम उनको बोल देते हैं सम इलेक्ट्रॉनिक, लेकिन इलेक्ट्रॉन की संख्या तो समान है और साथ में परमाणु की संख्या भी समान है, साथ में परमाणु की संख्या भी समान है, तो उस चीज को कहा जाता है आइसोइस्टर्स। दो चीजें देखनी पड़ती है आइसोइस्टर्स में, इलेक्ट्रॉन की संख्या समान और परमाणु की संख्या समान। जैसे मैं आपसे कहूं N2O सबने सुना होगा, नाइट्रस ऑक्साइड जिसको लाफिंग गैस बोलते हैं। एक दूसरी गैस में लिख रहा हूं carbon dioxide, N2O nitrous oxide है, हंसाने वाली गैस है। इसमें कितने परमाणु है, दो और एक तीन परमाणु, थ्री एटम।
और इसमें भी देखूं तो दो और एक थ्री, थ्री एटम। तो दोनों में परमाणुओं की संख्या बराबर है। दोनों में इलेक्ट्रॉन गिनोगे तो N2 में भी, भी बताया था चौदह इलेक्ट्रॉन, और ऑक्सीजन में कितने आठ, चौदह और आठ कितना हुआ बाईस। O2 में आठ दूनी सोलह और कार्बन में छह, सोलह और छह बाईस है। समझ में आ गया? इनमें संभावना कम होती है पूछने की, लेकिन ठीक है, थोड़ा थोड़ा आइडिया ले लो। अब सबने सुना होगा समस्थानिक, आइसोटॉप्स, प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्राइटियम। सबने सुना होगा प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्राइटियम, ठीक है। इसका परमाणु क्रमांक एक, इसका परमाणु क्रमांक एक, इसका परमाणु क्रमांक एक, यानी समस्थानिक वो जिनके परमाणु क्रमांक समान, सेम एटॉमिक नंबर। तीनों की द्रव्यमान संख्या अलग अलग, but differ in atomic mass या mass number, sorry same in atomic number but differ in mass number, द्रव्यमान संख्या अलग। समझ में आई बात? परमाणु क्रमांक समान है, द्रव्यमान संख्या अलग अलग है, वो चीज आपको पता है समस्थानिक कहलाता है। अगर मैं ध्यान से देखूं तो इनमें प्रोटॉन व इलेक्ट्रॉन समान। देखो तीनों का परमाणु क्रमांक एक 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 है, तो तीनों में प्रोटॉन भी एक एक एक, इलेक्ट्रॉन भी एक एक एक, लेकिन इसमें न्यूट्रॉन कितना जीरो, इसमें न्यूट्रॉन कितना एक और इसमें न्यूट्रॉन कितना दो। तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या समान, लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या में भिन्नता।
आया समझ में? तीनों के न्यूट्रॉन एक जैसे थोड़ी, तीनों के न्यूट्रॉन तो कैसे हैं? अलग अलग। इसका जीरो है, इसका एक है और इसका दो। ठीक है, अगला सबने पढ़ा है समभारिक। और भी एग्जांपल्स देख सकते हैं। एग्जाम्पल टू, क्लोरीन पैंतीस और क्लोरीन सैंतीस। सुना होगा प्रकृति में क्लोरीन दो रूपों में मिलता है, पैंतीस और सैंतीस की फॉर्म। ये दोनों की दोनों आपस में समस्थानिक है, क्योंकि दोनों का परमाणु क्रमांक तो समान है, लेकिन दोनों की द्रव्यमान संख्या अलग अलग है। दोनों में प्रोटॉन एक जैसे हैं, इलेक्ट्रॉन एक जैसे हैं, लेकिन न्यूट्रॉन दोनों में अलग अलग। अगला समभारिक आइसोबार। राजस्थान बोर्ड की बुक में ये सारी चीजें हैं, इसीलिए थोड़ा सा एक बार आइडिया ले लें सब चीजों का। Isobar six C fourteen and seven N fourteen. समभारिक समझ में आ गया होगा। दोनों के भार समान हो, दोनों की द्रव्यमान संख्या एक जैसी हो, लेकिन अंतर परमाणु क्रमांक अलग अलग। समझ में आ गई बात? यहां अगर आप देखोगे तो दोनों में प्रोटॉन भी अलग अलग है, दोनों में न्यूट्रॉन भी अलग अलग है, और दोनों में इलेक्ट्रॉन भी कैसे हैं? अलग अलग। देखो इसमें न्यूट्रॉन निकलेंगे आठ, इसमें निकलेंगे सात, इसमें प्रोटॉन छह, इसमें प्रोटॉन सात, इसमें इलेक्ट्रॉन छह, इसमें इलेक्ट्रॉन सात। उसमें केवल न्यूट्रॉन में अंतर है और इसमें सारी चीजों में क्या है? अंतर है। ठीक है, अगला पॉइंट समन्यूट्रॉनिक, लास्ट पॉइंट समन्यूट्रॉनिक आइसोटोप। आया समझ में? आ गया? दोनों में प्रोटॉन भी अलग अलग है। अगर प्रोटॉन एक जैसा होता तब तो हम समस्थानिक बोल देते। दोनों की द्रव्यमान संख्या भी कैसी है? अलग अलग। अगर एक होती तो हम समभारिक बोल देते। अगर आप इसमें न्यूट्रॉन की संख्या फाइंड आउट करोगे तो तेरह में से छह गया तो कितना आएगा? सात। और सेवन एंड फोर्टीन में न्यूट्रॉन की संख्या फाइंड आउट करोगे तो इसमें भी कितनी आएगी? सात। इसीलिए दोनों को क्या कहा? समन्यूट्रॉनिक कहा। ये समन्यूट्रॉनिक।
मेरे हिसाब से जो पढ़ाया आज समझ में आ गया होगा। अभी थोड़ा सा दो चार दिन एक एक ही चलाएँगे, फिर अपने आप जुड़ जाएँगे सब। और अगली हेडिंग डाल के छोड़े, विभिन्न परमाणविक मॉडल्स, विभिन्न परमाणविक मॉडल्स। कल से अपन विभिन्न परमाणविक मॉडल्स की बात करें।